आज के हमारे इस video का topic causes of fuse blown current और Voltage, मतलब कि Fuse के उड़ने के पीछे का कारण क्या होता है, Voltage या फिर Current. दोस्तों आज का यह video इलेक्ट्रिकल से जुड़े हुए सभी लोगों के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस सवाल का जवाब देते समय हम में से कई लोग कुछ गलती करते हैं। तो आज के इस video के अंदर हम इस पॉइंट के ऊपर बात कर लेंगे। दोस्तों video के स्टार्टिंग में ही मैं आपको बता देना चाहता हूँ, इस टॉपिक को हम दो क्वेश्चन में क्लियर करेंगे ताकि हम इस टॉपिक को काफी अच्छे से समझ जाए और काफी कम टाइम के अंदर समझ जाए। सबसे पहला जो क्वेश्चन होगा वो है कि Fuse हमें किससे प्रोटेक्शन देता है, और सेकंड क्वेश्चन होगा कि Fuse किस वजह से ओपन होता है। इसमें हमारा वही क्वेश्चन आ जाएगा कि Fuse Voltage से जलता है या फिर Current से जलता है। तो सबसे पहले सवाल नंबर एक है कि Fuse हमें किस चीज से प्रोटेक्शन देता है। तो दोस्तों इसका जवाब हम में से अधिकतर लोगों को पता रहता है और हम सभी यही बोलते हैं कि Fuse हमें जो प्रोटेक्शन देता है वो हमें ओवर Current से देता है। अब यह ओवर Current क्या है, तो सिंपल सी बात है, हमारे Fuse के ऊपर अगर 10 एम्पियर लिखा है तो 10 एम्पियर से ज्यादा Current अगर उसमें निकलेगा, अगर उसमें से 12 एम्पियर 15 एम्पियर Current निकलने लग गया तो हमारा Fuse open हो जाएगा, हमारा Fuse जल जाएगा। लेकिन दोस्तों मैं आपको एक बार वापस से कहना चाहता हूं कि आप अभी पहले सवाल के जवाब के हिसाब से डायरेक्ट दूसरे सवाल के जवाब को मत देख लीजिएगा, क्योंकि हमें जो Fuse प्रोटेक्शन देता है वो ओवर Current से देता है। तो हम डायरेक्ट दूसरे जवाब में भी यही बोलते हैं कि Fuse जो ओपन होता है वो Current की वजह से ओपन होता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे कुछ गलतियां हैं, उसको भी अभी हम देखेंगे, लेकिन उसके पहले हम इस ओवर Current को भी थोड़ा और समझ लेते हैं। यहाँ पे हमारा जो Fuse open होता है ओवर Current की वजह से, वो कई सारी कंडीशन में हो सकता है। जैसे कि हमारा जो इक्विपमेंट है वो इक्विपमेंट ज्यादा लोड पे चल जाएगा तो हमारा वो इक्विपमेंट ज्यादा Current लेगा तो ओवर Current हो सकता है। इसके अलावा कभी हमारा अर्थ फॉल्ट होगा तो भी हमारा Current बढ़ जाता है तो वो भी ओवर Current कहलाता है। और आखिरी में Fuse उपयोग करने की सबसे मुख्य जो वजह होती है वो होती है शॉर्ट सर्किट कंडीशन। और शॉर्ट सर्किट की कंडीशन में हमें पता है हमारा जो Current होता है वो काफी ज्यादा मात्रा में बढ़ जाता है, और जैसे Current ज्यादा मात्रा में बढ़ेगा उस Fuse की रेटिंग से ज्यादा बढ़ेगा तो हमारा Fuse जो होगा वो Fuse हमारा ओपन हो जाएगा, मतलब कि जल जाएगा। तो दोस्तों अभी तक हमने पहले सवाल को पूरी तरीके से क्लियर कर लिया है, लेकिन अब हमारा मुख्य सवाल आता है जो कि है दूसरा सवाल, Fuse किस वजह से ओपन होता है, हमारा Voltage की वजह से या फिर हमारे एम्पियर की वजह से, Current की वजह से। तो दोस्तों इस सवाल को सुनते ही हम में से अधिकतर लोग डायरेक्ट जवाब दे देते हैं कि Fuse जो ओपन होता है वो ओवर Current मतलब कि एम्पियर की वजह से ओपन होता है, एम्पियर की वजह से ही जलता है। लेकिन दोस्तों ये जवाब गलत है। अब आखिर गलत कैसे है, इसको हम इंटरव्यू के हिसाब से समझ लेते हैं। जब भी आप इंटरव्यू के अंदर यह जवाब दोगे कि Fuse हमारा Current की वजह से ओपन होता है, तो उस समय इंटरव्यू लेने वाले आपसे रिपीट में वापस से क्वेश्चन करेंगे कि अगर Current की वजह से Fuse open होता है तो मान लीजिए कि हमारे पास में एक 20 एम्पियर का Fuse है। अब यह जो 20 एम्पियर का Fuse है, इसी 20 एम्पियर के Fuse को हम हमारी HT लाइन के अंदर, जो हमारी हाई टेंशन लाइन होती है जो 11000 Voltage 33000 Voltage की होती है, उस हाई टेंशन लाइन में भी यूज कर लेते हैं, जहां पे जो रेटिंग है वो 20 एम्पियर की ही है। अभी यह लाइन बोलते ही कई लोगों के मन में इससे भी जुड़ा क्वेश्चन हो जाएगा कि आखिरकार जो HT लाइन होगी उस HT लाइन पे सिर्फ 20 एम्पियर थोड़ी होगा, वहां पे तो लाखों एम्पियर होंगे। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं होता है।
एक चीज आपको हमेशा ध्यान रखनी है कि हमेशा जब भी Voltage बढ़ता है तो उस समय हमारा जो Current होता है वो Current कम हो जाता है। तो हमारी हाई टेंशन लाइन पे Voltage काफी ज्यादा है, जैसे कि ग्यारह हजार Voltage है, तो इतने ज्यादा Voltage होने की वजह से वहां पे जो Current की वैल्यू वो काफी कम हो जाती है। तो अभी जो इंटरव्यू लेने वाले आपसे क्वेश्चन कर रहे हैं वो यही कर रहे हैं कि अगर बीस एम्पियर का Fuse है जो कि हम चार सौ पंद्रह Voltage सप्लाई पे यूज कर रहे हैं, अगर वह Current से ही ओपन होता है तो उसको हम एच टी लाइन में ही उपयोग क्यों नहीं ले लेते हैं, हमारा तो एच टी लाइन में भी चल जाना चाहिए। तो दोस्तों अब आपको इस तरीके का सवाल कभी भी देखने को ना मिले, इसके लिए हम इस दूसरे सवाल का सही से जवाब जान लेते हैं कि आखिर इसका सही जवाब क्या होता है। तो दोस्तों जब भी हम Fuse के ओपन होने की बात करते हैं तो वो डायरेक्टली Current के ऊपर डिपेंड नहीं होती है, इस बात को आपको ध्यान रखना है। Fuse हमारा कब ओपन होगा वह हमारा Current के साथ साथ Voltage के ऊपर भी डिपेंड होता है। अब Voltage के ऊपर कैसे डिपेंड होता है, तो आप कभी भी कोई सा भी Fuse लेके आते हैं तो उसके ऊपर हमेशा एक फिक्स Voltage लिखे रहते हैं, चाहे आप एच टी लाइन के Fuse को लेके आए चाहे आप एल टी लाइन के Fuse को लेके आए। तो अभी के लिए मान लीजिए कि हमारे पास में एक दो सौ चालीस Voltage का एक Fuse है जिसपे रेटेड Current दस एम्पियर लिखा है, वो दस एम्पियर तक चलेगा। लेकिन दूसरे केस में हम एक और Fuse की बात कर लेते हैं जिसकी रेटिंग भी हमारे दस एम्पियर ही है, लेकिन उस पे जो रेटेड Voltage लिखे हैं उस Fuse पे वो हमारे ग्यारह हजार Voltage लिखे हैं। तो अब हमारे इस फिक्स Voltage की वजह से हमारा जो Fuse है इस Fuse की कैपेसिटी पूरी तरीके से बदल जाती है। अभी हम पहले इसके जवाब के ऊपर देखते हैं, फिर मैं वापस से आपको इस चीज को समझाता हूं कि आखिर ये जवाब किस तरीके से सही है। तो दोस्तों आपको इस बात का ध्यान रखना है, हमारे जो Fuse होते हैं वो Fuse हमारे Current के ऊपर डिपेंड नहीं करते, वह उसकी रेटिंग हमारे वीए के ऊपर डिपेंड करती है, मतलब कि Voltage और Current इन दोनों के ऊपर डिपेंड करती है। आपने कई बार सुना होगा ना कि हमारा जो ट्रांसफार्मर होता है वो केवीए के अंदर होता है, इसके अलावा हमारा अल्टरनेटर भी केवीए वीए के अंदर होता है। तो वही चीज भी हमारे Fuse के साथ होती है। और Fuse के अलावा हमारे जितने भी एमसीबी सर्किट ब्रेकर होते हैं उसके अंदर भी सारी चीजें हमारी जो डिपेंड करती है वो वीए के ऊपर ही डिपेंड करती है। अभी इस वीए वाले पॉइंट को भी हम यहाँ पे समझ लेते हैं। तो उदाहरण के लिए हमने लिया था कि दो सौ चालीस Voltage का हमारा एक Fuse है जिसकी एम्पियर रेटिंग दस एम्पियर है, और दूसरे केस में हमने लिया था कि ग्यारह हजार Voltage का एक Fuse है जिसकी एम्पियर रेटिंग दस एम्पियर है। अब अगर मेरे को इस Fuse के वीए पता करना है तो मेरे को डायरेक्ट Voltage और एम्पियर का मल्टीप्लाई करना है। तो इन दोनों का मल्टीप्लाई करने के बाद में मेरे पास जो वैल्यू आती है वो आती है दो सौ चालीस और दस का एक जीरो आ जाएगा, तो ये हो गई चौबीस सौ वीए का हमारा ये Fuse है। और हम इस दूसरे केस में Fuse की बात करें जो कि ग्यारह हजार Voltage का है, तो इसके अंदर भी ग्यारह हजार का ग्यारह हजार लिखा और यहाँ पे एक और जीरो आ जाएगा, तो हमारी दूसरे Fuse की कैपेसिटी आएगी वो आएगी एक लाख दस हजार वीए। और दोस्तों साथ ही में आपको एक बात का यह भी ध्यान रखना है कि हमारा जो जैसे दो सौ चालीस Voltage का Fuse है जिसपे हम दस एम्पियर तक के लोड को चला सकते हैं, अगर यहाँ पे हमारे दो सौ चालीस से कम Voltage आने लगे, जैसे कि एक सौ अस्सी Voltage आने लगे, तो हमारा जो एम्पियर रेटिंग है ना दस एम्पियर, यह हमारी उस समय चेंज हो जाएगी। उस समय हम हमारे इस Fuse से दस एम्पियर नहीं thirteen point thirty three ampere, तेरह एम्पियर के आसपास के Current को चला पाएंगे। और वहीं अगर हमारे Voltage दो सौ चालीस के ऊपर होंगे तो हमारा जो Current की रेटिंग होगी Fuse की वो दस एम्पियर से घट के कम हो जाएगी। तो इसलिए कभी भी आपको डायरेक्ट इस सवाल का आंसर यह नहीं देना है कि Fuse जो होता है वो Fuse हमारे Current के ऊपर डिपेंड होता है। आपको हमेशा इस सवाल का जवाब इस तरीके से देना है कि हम यह मानते हैं कि हमारा जो Fuse होता है वो हमें ओवर Current से प्रोटेक्शन देता है। यह पॉइंट हमें इस बात को भी बताता है कि Fuse में जब ज्यादा Current निकलेगा तो वह Fuse बर्न हो जाएगा, लेकिन हमारी जो Fuse की रेटिंग होती है वो Current के साथ साथ Voltage के ऊपर भी डिपेंड करती है। अगर हम हमारे Fuse के ऊपर लिखे फिक्स Voltage से कम या ज्यादा उसको Voltage देंगे तो हमारे उस Fuse की जो एम्पियर रेटिंग होगी वो एम्पियर रेटिंग भी चेंज हो जाएगी। तो दोस्तों आज का यह video थोड़ा सा बड़ा बन गया, लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ इस video के माध्यम से आपको कहीं ना कहीं कुछ बेहतर जानकारी मिली होगी। आपको ये video कैसा लगा इस video को लाइक करके जरूर बताएं। अगर आपका कोई भी सवाल इस video के प्रति इलेक्ट्रिकल जुड़ा है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल वीडियो अगर आप पसंद करते हैं आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।